नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सभी खैरियत से होंगे। आज हम बना रहे हैं matar paneer. क्या आप यकीन कर सकते हैं कि इस matar paneer में कोई ऑयल नहीं है, कोई घी नहीं है, कोई बटर नहीं है, मिल्क नहीं है, curd नहीं है या क्रीम भी नहीं है? क्या आपको यकीन आ रहा है? हाँ जी, ये सब्ज़ी इसी तरह से बनाई गई है। इसमें ज़ीरो ऑयल है और फैट के नाम पे सिर्फ पनीर का फैट है, बाकी कुछ भी नहीं। तो चलिए देखें कैसे बनाना है। यहाँ हमने चार बड़े टमाटर लिए हैं, कुछ छोटे-छोटे चार टुकड़े गोभी के लिए हैं, दो प्याज को काट लिया है, कुछ हमने लहसुन की कलियाँ ली हैं और कुछ हरी मिर्च है। लहसुन ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो ना डालें। एक पैन को गरम कर लिया है, इसमें अब हम कटे हुए टमाटर, कटी हुई गोभी के टुकड़े, प्याज, लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्च, जितना भी सामान हमने काट के रखा था सब इसमें मिक्स कर लेंगे। अब इनको हमें ऐसे ही ड्राई रोस्ट करना है। आपने देखा ना, इसमें हमने एक भी ड्रॉप ऑयल का यूज़ नहीं किया है। और don't worry, पूरी वीडियो देखिए, लास्ट तक भी नहीं यूज़ करेंगे, बट आपको बाद में समझ में आएगा कि ये सब्ज़ी इतनी यम्मी क्यों बनी है, तो आप देखते रहें। अब इसमें मसाले ऐड करते हैं। सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच कटा हुआ अदरक, थोड़ी सी देगी मिर्च, मतलब अपने टेस्ट के अनुसार। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और ऐसे ही हम इसे सौते करेंगे। मसाले और जो हमने सब्जियां काटी हैं, ये टमाटर, प्याज, गोभी, सबको अच्छी तरह से ऐसे ही भून लेना है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पहले मैंने एक गिलास पानी ऐड किया है। अब पानी के साथ भी इनको अच्छी तरह मिक्स करेंगे और देखते हैं कितने पानी की और ज़रूरत पड़ती है। आधा गिलास पानी और ऐड कर रहे हैं। अब ये आप देख रहे हैं उबाल आना शुरू हो गया है इसमें। अब क्या करेंगे, इसको हम ढककर पकाएंगे। दस मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर ढककर पकाएंगे। दस मिनट हो चुके हैं, मैं इसका ढक्कन खोल चुकी हूँ। आप देखिए अच्छे से पक गई हैं सारी चीज़ें। जो गोभी है वो भी बढ़िया से गल गई है, तो सारी ही चीज़ें बढ़िया पक गई हैं। अब इसको ठंडा करेंगे और पीस लेंगे। अब ये पैन दोबारा से गर्म कर लिया है। ये पिसा हुआ पेस्ट है जो अभी सब्जियों को हमने ठंडा करके पीसा था। इसमें हम आधी चम्मच डाल रहे हैं चाट मसाला और आधी ही चम्मच समझ लीजिए इसमें शुगर डाली है। ये छोटी चम्मच से ली है मैंने, इसलिए आपको शायद ये पूरी चम्मच दिखाई दे रही होगी, बट आधी ही चम्मच लगा लीजिए। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अभी तक भी इसमें कोई ऑयल, घी, बटर नहीं डला है। इसमें अच्छी तरह उबाल आ गया है। अब इसमें थोड़ा सा मैंने सॉल्ट ऐड किया है, मुझे कम लग रहा था, आप अपने स्वाद के अनुसार करें। अभी अच्छे से सब चीज़ें पक गई हैं। ये उबली हुई मटर है, मैंने एक बड़ी कटोरी उबली हुई मटर ऐड की है यहाँ पर। ये जो सब्ज़ी हम बना रहे हैं ये सिक्स क्वांटिटी मतलब छः लोगों के लिए सफिशेंट है ये। अब मटर भी हमने ऐड कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 250 ग्राम कटा हुआ पनीर। ये बहुत बारीक बारीक पनीर काटा है तो 250 ग्राम पनीर ऐड कर दिया है यहाँ। हल्के हाथ से इसको भी मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हो रही है ना हमारी कितनी बढ़िया सब्ज़ी तैयार। अभी तक कोई ऑयल नहीं है, बटर नहीं है, ये आप देखते रहें। किसी तरह की curd, मिल्क कुछ नहीं यूज़ किया है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा हरा धनिया। लीजिए, हो गई बढ़िया ज़बरदस्त matar paneer ki sabji तैयार। डायबिटीज़ वाले इसको दिल खोल के खा सकते हैं, बीपी वाले दिल खोल के खा सकते हैं और जो डाइट फूड पे चल रहे हैं वो भी इसको दिल खोल के खा सकते हैं विदाउट एनी गिल्ट। आप देख रहे हैं क्या ज़बरदस्त सब्ज़ी बनके हमारी तैयार हुई है। तो दोस्तों आपने देखा ना, मैंने इसमें कुछ भी नहीं ऐड किया है, जैसा मैंने बोला वैसे ही बनाई है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप भी बनाएं और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि कैसी लगी। आज की वीडियो में इतना ही। सायोनारा।